Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं शालिनी और ये वीडियो स्टार्ट हो रहा है दोपहर के lunch से। अभी सिर्फ बारह बजे हुए हैं इस टाइम पे, आई थिंक साढ़े ग्यारह या बारह ऐसे ही कुछ बज रहे थे। तो जो बर्तन दी वॉश करके गई थी, सबसे पहले मैं उन्हें लगा रही थी। और जो भी काम मुझे करना होता है ना, तो फ़र्स्ट प्रायोरिटी मैं खाने को देती हूँ कि पहले खाने का काम किया जाए, चाहे वो मॉर्निंग का रहे, जिस काम में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है तो उस टाइम से पहले मैं कर लेती हूँ खाने की तैयारियाँ। जी हाँ, क्योंकि फिर अगर खाने का काम ना होना तो घर के किसी भी बंदे को कोई काम पसंद नहीं आता है। तो बस मैं यहाँ अपनी दाल को सुबह उबाल के गई थी नहाने, और अब आके मैं इसमें तड़का लगा रही हूँ। और बहुत सिंपल सी दाल बना लेती हूँ, उसमें कुछ नहीं डालती हूँ, जिससे कि कई बारी अपने बच्चे के लिए निकालनी पड़ती है मुझे दाल, तो बाकी जो भी मैं मसाला तैयार करती हूँ वो तड़के में करती हूँ। तो आज स्पेशल है मेरी छाछ। ये छाछ है तड़के वाली। बहुत सारे लोग इसे ऐसे पीते हैं, लेकिन ये काफ़ी अच्छी और स्पेशल लगती है। ये राई के छोंक में लगती है और इसमें है ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर छाछ भी कुछ अच्छी रहे तो, ज़्यादा खट्टी भी नहीं, तो इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो मैंने सिंपल सा lunch रखा था, दाल थी और सुबह ही मैंने खीर बना दी थी और तभी से मैं बस काम में लगी हुई थी। तो सोचा कि आज मुझे जो क्लीनिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो मैं करती हूँ वीकेंड पर फिफ्टीन डेज़ में, मतलब पंद्रह दिन बीस दिन के अंदर अंदर मैं एक बार ही उस काम को कर पाती हूँ, क्योंकि उसे आ, मैं बार-बार या एवरी वीक भी नहीं कर सकती हूँ। उसके लिए थोड़ा सा ना टाइम निकालना पड़ता है। और कई बारी ऐसा होता है कि आ, कुछ जो लंबे काम होते हैं ना जिसमें हमें टाइम लगने वाला है, तो उससे पहले मैं ना खाने पीने के काम को निपटा लेती हूँ, जिससे कि फिर कोई डिस्टरबेंस ना हो किसी काम के लिए। तो यहाँ मैं लगा रही हूँ छाछ में तड़का। इसमें है ना थोड़ा सा सरसों का तेल जाता है और ये राई है, तो ये अच्छी तरीके से मतलब तेल जब बहुत गर्म हो जाए ना तब इसे राई को डाला जाता है और बहुत थोड़ी सी ना जला जला सा टेस्ट आना चाहिए। तो बस इसको छाछ में डाल दिया था और फिर उसके बाद मैंने इसमें मसाले ऐड किए थे। काफ़ी सारी जगह ना जीरे को भून कर हथेली से मसल कर रायते में डाला जाता है, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये भी अगर आपने ट्राई नहीं किया तो करके ज़रूर देखना, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है।
तो बस जब भी कोई सिंपल सी दाल वगैरह रहती है तो उसके साथ ऐसे छाछ वगैरह, रायता वगैरह मैं रेडी कर लेती हूँ और ये बहुत अच्छी लगती है खाने के साथ और खाने को भी काफ़ी अच्छे से डाइजेस्ट कर देती है। तो यहाँ मैंने हम दोनों की रोटियाँ सेक के रख ली थी और सबसे पहले मैं खाना खिलाने चली गई थी अपने बेटे को, तो उसको खाना खिलाने में थोड़ा सा टाइम लगता है और आप देख सकते हैं मेरे घर की हालत, इतनी देर में तो बहुत कुछ कर दिया था, जबकि ये आ, काम होने के बाद का है, जब सारी सफाई हो गई थी मॉर्निंग की जो क्लीनिंग वगैरह रहती है, तो मैं उसे ही खाना खिला रही थी। थोड़ा सा इसको खिलाने के लिए टाइम लगता है और अरु अपना खाना खा चुकी थी, तो बस फिर उसके बाद हस्बैंड ने खाया था। खाना खाने के बाद ना इन दोनों बच्चों को दोपहर का टाइम है तो अंदर रूम में सुलाने के लिए मैं भेज देती हूँ, जिससे कि है ना एसी में वो अंदर बैठे रहते हैं तो फिर बाहर आके मुझे डिस्टर्ब नहीं करते हैं मेरे काम में। तो फ़िलहाल यहाँ जितना भी सामान फैला हुआ था तो इसमें मेरी बेटी हेल्प कर रही थी कि मैं मम्मा कर देती हूँ, तो उसको देखा देखी मेरे बेटे ने भी हेल्प करना <laughs> शुरू कर दिया था। उसे मज़ा आ रहा था कि ये कोई गेम है <laughs> तो वो भी बहुत मज़े से उसको क्लीन कर रहा था। तो बस ये टॉयज़ उठाने में जितनी मेहनत लगती है ना, उतने से भी वज़न कम नहीं होता। एक रोटी एक्स्ट्रा खा लो तो वज़न बढ़ जाता है, लेकिन इतना काम करने से वज़न कम नहीं होता। <laughs> तो बस मैं फिर अपने सबसे पहले किचन को क्लीन कर रही थी कि मैं पहले इसे क्लीन कर दूँ जो भी सामान वगैरह है, फिर मैं अपना आराम से उधर लगी रहूँगी। तो बस मैं अभी यही काम करके बच्चों को अंदर भेज चुकी हूँ, वो अंदर जाके अपना खेल कूद करते करते सो जाएंगे। थोड़ा सा मुझे बस बीच में जाना पड़ता है अपने बच्चे के पास। और बाकी जो भी दिन का lunch हो चुका है तो फिर अभी जितना भी साफ़ सफाई है तो मैं ये बिल्कुल क्लीन कर देती हूँ किचन को, जिससे कि मुझे नाइट में ये अच्छी मिले जब मैं शाम को इधर काम करने आऊँ, तो इस वजह से। और इस दिन क्या था कि जो आ, मेरी मेड थी वो दोपहर में ही आ गई थी आ, बर्तन करने के लिए। मेरा सारा काम हो गया था तब वो आई थी, क्योंकि उन्हें नेक्स्ट डे नहीं आना था। तो बस बाहर बहुत तेज़ धूप हो चुकी थी इस टाइम पे, I think डेढ़ बज रहा था तो मैं बाहर से कपड़े ले आई थी और ये शेड डाल दिया था। ये सबसे पहले ज़रूरी रहता है, नहीं तो इसके बाद ना रूम बहुत गर्म हो जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा हवा चलती है। तो यहाँ मैंने अपनी क्लीनिंग स्टार्ट कर दी थी। ये क्लीनिंग है मेरी vacuum cleaning. देखिए वैक्यूम क्लीनर क्या है ना कि मैं बार बार निकाल नहीं सकती क्योंकि वो बिल्कुल भी हैंडी नहीं है। इधर उधर मतलब मेरे पास कोई ऐसा स्पेस नहीं है कि मैं बिल्कुल उसको सामने रखूँ और एवरीडे यूज़ किया जाए, क्योंकि घर इतना गंदा सोफ़े वगैरह हो जाते हैं। एवरीडे नहीं तो दो से तीन दिन में यूज़ कर लूँ, ऐसा भी नहीं है। तो जो भी छोटे मोटे काम रहते हैं वो मैं निपटाते हुए फिर अंदर से वैक्यूम क्लीनर को निकाल के लाना पड़ता है। तो ये देखिए सारी जो मेरा मैट है ना, ये कारपेट जैसा लुक देता है, लेकिन यह है कि ये मशीन वॉश है तो ये मेरे लिए काफ़ी अच्छा रहता है क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा गंदा कर देते हैं और मुझे ऐसे ही कारपेट की ज़रूरत थी जो वॉश हो जाए मशीन में, नहीं तो ड्राई क्लीन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है, ख़र्चा बहुत ज़्यादा आता है कारपेट को क्लीन करवाने के लिए। तो यहाँ मैं रखती हूँ ऊपर अपना वैक्यूम क्लीनर, तो इस वजह से मुझे निकालने करने में ना थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता है। बाहर रखूँगी तो मेरा बेटा इससे है ना अपना गाड़ी बना के इधर उधर घुमाता रहेगा, इस वजह से मैं इसे ऊपर ही रखती हूँ, नीचे काम करने के बाद भी तुरंत रखती हूँ। तो ये vacuum cleaning मैं इस सोफ़े के लिए स्पेशली करती हूँ। सोफ़ों से है ना झाड़ के या वैसे कपड़े से डस्ट नहीं निकलती है, क्योंकि बच्चे है ना इतना ज़्यादा इसमें खाना फंसा देते हैं, अंदर तक चला जाता है। तो ये क्लीनिंग मुझे बहुत ज़रूरी हो जाती है और जब तक मैं vacuum cleaning इसकी नहीं करती हूँ ना तो मुझे इधर बैठना करने में ना बहुत गंदा लगता है। हालांकि ये डेली कपड़े से क्लीन करती हूँ बट उतना सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है जब तक vacuum cleaning ना हो जाए। तो बस मैं यहाँ इससे क्लीन कर रही थी और इस वैक्यूम क्लीनर का बस एक प्रॉब्लम है, इधर से है ना जैसे हम लोग ड्रायर ये चलाते हैं, वैक्यूम क्लीनर का चलाते हैं, तो इसमें से है ना एक हवा निकलती है, तो वो बहुत ज़्यादा फेस पे पड़ती है, तो इसको जैसे तैसे इधर उधर सेट करना पड़ता है। बट यह है कि हाँ, इतने में मेरी बहुत अच्छी क्लीनिंग हो जाती है और ये अंदर तक बहुत अच्छे से मैं इसको साफ़ कर देती हूँ। तो ये रहता है कि बच्चे इस पे जब भी खाना पीना बैठ के खाते करते हैं तो रहता है कि ये कभी गंदा नहीं हो और क्लीनिंग हो गई है तो अच्छा है। इतनी क्लीनिंग के लिए वैक्यूम क्लीनर बहुत सही है। तो पीछे भी देखिए क्या रहता है ना, मेड्स वगैरह रहती हैं तो वो उतनी अच्छी क्लीनिंग नहीं करती हैं जैसे कि हम खुद अपने घर को क्लीन करते हैं। पर ठीक है, अभी मेरी मजबूरी है तो मैं उनको लगाई हुई हूँ। तो मैं ये क्या करती हूँ ना, सोफ़े को खिसका के पीछे से सारी जो गंदगी रहती है वो निकाल देती हूँ। पीछे से बहुत सारे टॉयज़ भी निकलते हैं, तो ऐसे करके मेरी क्लीनिंग होती रहती है। टेडी बियर्स वगैरह सारे मेरे मशीन में वॉश हो जाते हैं। तो बस इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी।
तो मैं अपनी ये क्लीनिंग कर चुकी हूँ और क्लीन करने के बाद मैं तुरंत इसे उठा के रख देती हूँ। मैं इसे नीचे बिल्कुल नहीं छोड़ती हूँ। तो जो भी डस्टिंग वगैरह थी वो मॉर्निंग में मैं कर देती हूँ, बस जो भी थोड़ा बहुत था मैं उसे क्लीन कर रही थी, जिससे थोड़ा सा जो भी डस्ट वगैरह इधर उधर लगा है वो क्लीन हो जाए। इसके बाद बहुत नीचे जो सोफ़े से मैंने कवर वगैरह झाड़े थे उसका काफ़ी डस्ट नीचे आ गया था। तो ये अभी दोपहर का ही टाइम है और अब मैं इधर झाड़ू लगा के सारा क्लीन कर दूँगी, क्योंकि lunch भी किया था, बहुत कुछ इधर है ना गिर जाता है। तो दोपहर में कई बारी मैं ऐसे झाड़ू लगा देती हूँ, नहीं तो सीधा शाम को बच्चों के उठने से पहले लगा देती हूँ। कई बारी बच्चे साथ में भी उठ जाते हैं। तो बस मैंने फिर नया बिछा दिया था। ये भी जो मैट है ये भी मैं वॉश कर लेती हूँ। मैं ऐसे ही लेती हूँ जो मेरे से है ना खुद से वॉश हो जाए, मुझे बाहर ड्राई क्लीन के लिए ना देना पड़े, क्योंकि ये काम अभी ऐसे ही है, ये हमेशा गंदे होते हैं, हफ्ते में एक बार तो इन्हें वॉश करना ही पड़ता है। तो यहाँ मैं सोफ़े के कवर चेंज कर रही थी क्योंकि क्लीनिंग हो चुकी है, तो वो सारे मैंने वॉश के लिए डाले हुए थे। तो ये भी मेरे हफ्ते में जाते हैं, बहुत जल्दी जल्दी गंदे होते हैं। हालांकि ये ब्राउन है तो बीच का सोफ़ा जल्दी गंदा होता है बजाय साइड के, तो मैं दोनों को चेंज करके डालती हूँ। तो यहाँ मेरी काफ़ी अच्छे से क्लीनिंग हो चुकी थी और बहुत तसल्ली से। एक्चुअली vacuum cleaning मैं सुबह नहीं कर सकती क्योंकि उसका उठने का टाइम रहता है और वो जल्दी उठ जाएगा इस चक्कर में। और दोपहर में ये रहता है कि वो काफ़ी थका हुआ रहता है तो वो सो जाएगा, आवाज़ से भी नहीं उठेगा और हस्बैंड भी अंदर रहते हैं। तो यह मेरी क्लीनिंग हो चुकी थी। अगर आप लोगों को मेरा ये cleaning vlog अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।